वाइट सॉस बनाने के लिए हमें चाहिए मैदा आप चाहे तो कॉर्ण फ्लावर भी ले सकते हैं थोड़ी सी घी इसमें हम बटर का भी यूज़ कर सकते हैं एक कब दूध एक पिंच के करीब नमक और थोड़ी सी चिली फ्लेक्स तो चले हम अपना वाइट सॉस बनाना इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाएंगे अब इसमें हम अपना मैदा डाल देते हैं तो कंटिन्यू चलाते रहेंगे लो फ्लेम पर हल्का ज्यादा ब्राउन नहीं करना है बस हल्का इसने कलर चेंज होना चाहिए इसे हम इसे चलाते रहेंगे जैसे हम हालबे चलाते हैं धीरे धीरे लो फ्लेम पर मैदा कलर चेंज हो गया है अब इसमें डालेंगे अपना दूध है हमने इसमें दूध है कर दिया है और इसे कंटिन्यू चलाएंगे ताकि इसमें लंस ना बने ऐसे आप देख सकते हैं हमें तब तक इसे पकाना है जब तक यह ठीक ना हो जाए अब देख सकते हैं कि हमारी जो मैदा है वाइट सॉस जो हम बना रहे हैं वह थोड़ी गाड़ी हो रही है आप देख सकते हैं कि हमारी जो सॉस है वह कितनी अच्छी पक रही है अब अपने नुसर इसमें पानी भी आड़ कर सकते हैं अगर आपकी थोड़ी ठीक है तो लेकिन हमारी तो बहुत अच्छी बनी है बिल्कुल वाइट सॉस के तरह यह देखिए मेरी हमारी वाइट सॉस जो है वह बिल्कुल तयार है तो आस और दो मिनेटी से पका लेंगे ताकि जितना हम इसमें इसको फेटेंगे उतना ही हमारी जो सॉस है वह बढ़ेगी अब हम इसमें एक पिंच नमक एड़ करते हैं उसके बाद यह हमारा जो चेली फ्लेक्स है वह भी आड़ कर दियें अब इसे अच्छे से चला देंगे मिक्स कर देंगे देखिए कि इतनी अच्छी बन कर तयार हुई है हम गैस का फ्लेम बन आफ कर देते हैं और यह हमारा जो वाइट सॉस है वाइट पिजा सॉस यह बन कर रेड़ी है यह देखिए हमारी वाइट सॉस की रेश्पी बन कर रेड़ी है यह मोजरेला चीज से भी खान में बहुत टेस्टी लगती है यह घर की बनी हुई है ना और मैं पिजा के लिए हमेशा इसी सॉस का यूज करती हूँ क्योंकि यह चीज से कहीं ज़्यादा टेस्ट में बेस्ट है